हेलो फ्रेंड, देखिए आज बाटियाँ कितनी टेस्टी लग रही हैं ना। तो आप भी बिल्कुल ऐसे भी चाहें तो बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं घी में डुबी हुई बाटियाँ। और कंडे में देख सकते हैं आप, इस तरीके से सीखती हैं ये कंडे में। तो पूरी रेसिपी बने रहिएगा आखिर तक के और देखिए कैसे बनाई मैंने। Thank you for watching friend.
Hello मेरे प्यारे फ्रेंड्स, सभी को नमस्ते, जय माता दी, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज देखिए बना रहे हैं बहुत ही यूनिक तरीके से दाल बाटियाँ जो कि कंडे में बनाएँगे हम। तो बहुत ही पुरानी प्रथा जो चली आ रही है कंडे में दाल बाटियाँ बनाने की फ्रेंड, और बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं ये बाटियाँ जब कंडे की राख में सिकती हैं ना मध्यम आँच पर, तो इनका स्वाद क्या लाजवाब लगता है फ्रेंड। तो आप अगर आप पूरी रेसिपी देखना चाहते हैं कैसी बनाई तो बने रहिए मेरे वीडियो में आखिर तक मेरे साथ। मैं आपको ए टू जेड सारी चीज़ें बताऊँगी कि कैसे मैंने बाटियाँ बनाई और इसके साथ सब्जी बनाई, आलू बैंगन की मसालेदार सब्जी वो कैसे बनाई, साथ ही साथ मिक्स वाली दाल बनाई थी इसके साथ फ्रेंड, मिक्स वाली दाल तड़का वाली, तो वो भी बहुत ही टेस्टी बनी थी और साथ साथ चटनी भी बनाई थी। तो देखा ना आपने आपने वीडियो में कि किस तरह से कंडा में बाटियाँ सेकी हैं। तो चलिए फ्रेंड, देर ना करते हुए स्टार्ट करेंगे रेसिपी। मुँह में तो पानी आ ही गया होगा आप लोगों के, और किसी किसी के मुँह में पानी आया, किसको रेसिपी अच्छी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ फ्रेंड, क्योंकि हम इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं। आपका एक कमेंट और एक लाइक फ्रेंड हमें बहुत इंतजार रहता है, हमें बहुत खुशी मिलती है जब आप एक लाइक करते हैं और कुछ मीठा सा कमेंट कर देते हैं ना इतनी मेहनत के लिए फ्रेंड। तो चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले मिक्स दाल लिए मैंने फ्रेंड, देख सकते हैं आप। तो इसमें मिक्स मैंने चने की दाल मिक्स की थी, साथ ही ये धुली हुई देख सकते हैं जो वाइट कलर की दिख रही ना, ये उड़द की धुली हुई दाल है फ्रेंड। साथ ही जो येलो कलर की दिख रही है ना, ये मूंग दाल है फ्रेंड धुली हुई। साथ ही साथ ये देखिए रेड कलर की मसूर दाल है धुली हुई फ्रेंड, तो ये मसूर दाल है रेड वाली फ्रेंड। तो चार प्रकार की ये ये तुअर दाल जो मैंने डाली ना अभी, तो इस तरह से पांच प्रकार की दालें जो है मैंने मिक्स करी थी इसमें। तो मिक्स दाल जब बनाते हैं ना बाटियों के साथ फ्रेंड, बहुत ही मज़ेदार लगती है इसका टेस्ट। तो इसे देखिए अच्छे से धोने के बाद दो तीन बार पानी से मैंने धो लिया था दालों को और फिर कुकर में डाल दिया है पानी डालकर। तो सबसे पहले दालों को जो है बॉयल करने रख देंगे। तो फ्रेंड जो क्वांटिटी है ना, आप अपने घर में कितने मेंबर हैं उसके अनुसार आप ले सकते हैं। तो दाल बॉयल करने रख दी। साथ ही साथ देखिए मैं गेहूँ का आटा लिया है बाटी बनाने के लिए। तो गेहूँ के आटे में फ्रेंड एक एक मतलब कहना चाहिए जितना गेहूँ का आटा है ना उसका वन फोर्थ भाग मैंने बेसन लिया है और वन फोर्थ भाग मैंने सूजी ली है, बारीक वाला रवा जो होता है ना फ्रेंड वो लिया है। तो जितना गेहूँ का आटा है उसका वन फोर्थ भाग बेसन और वन फोर्थ भाग रवा लिया है। साथ साथ कुछ मसाले चलिए इसमें डाल देते हैं अपन फ्रेंड। सबसे पहले थोड़ा सा हाथों से क्रश करके अजवाइन डाल दीजिए। स्वाद के अनुसार जो है इस आटे में नमक डाला है मैंने और थोड़े से मसाले मुझे बहुत पसंद है डाला, तो मैंने धनिया पाउडर थोड़ा सा देखिए ये चिली फ्लेक्स है थोड़ा सा डाला है। साथ ही साथ जो है थोड़ा सा ये हल्दी पाउडर था फ्रेंड।
थोड़ा सा खाने वाला सोडा है, थोड़ा सा गर्म वाला तो तेल है, इसे थोड़ा सा गुनगुना किया था मैंने मतलब। तो गर्म करके ही डालते, इससे जो है आटा जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है, बाटियाँ जो है अच्छी बनती हैं। तो करीब चार चम्मच भर के मतलब जितना आटा जो है ना, ऐसे मैं आपको दिखाऊँगी अभी, ऐसे मुट्ठी बनना चाहिए, इतना ही मोन लगाना चाहिए। बहुत ज़्यादा भी मोन नहीं लगाते इसमें, नहीं तो जो बाटी है ना हमारी एकदम फूल के फटती नहीं है। तो आप मीडियम ही मोन लगाएँ, बस मुट्ठी बंध जाए हल्की सी हाथों से, इतना ही मोन लगाना है। तभी बाटियाँ एकदम फूल जाती हैं और फट भी जाती ताकि अंदर से सीख जाती हैं अच्छे से। और साथ साथ में एक कटोरी भर मैंने दही डाला था। दही से भी कहते हैं टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो फ्रेंड सारी चीज़ों को देखिए अच्छे से मिलाया है। मिलाने के बाद जो पानी भी है ना फ्रेंड, इसे भी मैंने गुनगुना किया हुआ था। तो गुनगुने पानी से ही आटा जो इसे गूँथवाया है मैंने। तो थोड़ी सी मैंने अपनी मेड की हेल्प ली थी आटा गूँथने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा काम हो जाता है, गेस्ट आए थे घर में, तो मैंने आटा उससे गुथवाया था। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गुनगुना वाला आटा को गूँथेंगे, सॉफ्ट तैयार करेंगे। तो फ्रेंड इस तरीके से थोड़ा थोड़ा जो पानी है आप ऐड करते जाएं और आटे को गूंथते जाएं। तो मैंने भी इस तरह से गूँथा है आटे को। तो इस तरह फ्रेंड देखिए सॉफ्ट सा डो, बहुत हार्ड या सख्त आटा नहीं लगाना है। इस तरीके से सॉफ्ट आटा देखिए इसे गूँथ के रख दिया जब तक दूसरी प्रिपरेशन कर लेंगे फ्रेंड। और जो मसाले भी हैं ना, जो मैंने सब्जियों में डाले हैं, उन्हें भी मैंने सिलबट्टे पर ही कुटो कुटवाया था। तो देखिए इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी डाल के जो है मसाले सारे, तो सारे बेसिक से खड़े मसाले हैं, तेज़ पान है, काली मिर्च है, बड़ा इलायचा हो गया, करन फूल है, ऐसी जावित्री वगैरह, तो थोड़ी सी चीज़ें ऐसे बेसिक से खड़े मसालों की मैंने यूज़ की हैं इसमें। तो करन फूल वगैरह आप जानते होंगे, हमारे यहाँ इसे छड़ीला बोलते हैं, करन फूल बोलते हैं, तेज़ पान है, बड़ा इलायचा है। पानी में जो सारे मसाले थे भिगाने के बाद सिल में ऐसे मसाले डाल के और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हैं इसमें, उसे अच्छे से पीस लिया है। तो फ्रेंड देखिए मसाला जो है ये खड़ा वाला गरम मसाला ये पीस के तैयार हो गया है। इसके बाद थोड़ी सी लहसुन की कलियां हैं, दस करीब, तो आठ दस कलियां लहसुन की, थोड़ा एक इंच का अदरक का टुकड़ा और प्याज। तो दो गट्टे प्याज ली थी मैंने, अदरक और लहसुन इसे भी अलग से पिसवा लिया था सिलबट्टे पर। तो फ्रेंड आज ही सुबह रेसिपी बनाई थी और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे, मेरी ये सारी ट्रिक अच्छी लगे, बहुत मेहनत से मैंने वीडियो बनाए हैं, तो प्लीज़ एक लाइक, एक कमेंट, एक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से। तो देखिए फ्रेंड मसाला भी बट रहा है और साथ साथ टमाटर जो है, देखिए दाल फ्राई करना ना मुझे, तो मैंने चार पांच टमाटर रेड वाले और उसमें छः सात कलियाँ लहसुन की, तो इसे पीस लिया है दाल फ्राई करने के लिए अलग से। तो चलिए हमारा प्याज, अदरक और जो लहसुन का मसाला था वो भी देखिए बट गया है।
तो खड़ा मसाला जो है उसे अलग पीसा था और जो प्याज, लहसुन, अदरक वाला मसाला था उसे अलग से सिलबट्टे पर पीस लिया है। फ्रेंड सारे मसाले जो है बट के तैयार हो गए हैं। तो चलिए दाल फ्राई, सबसे पहले सब्ज़ी का फ्राई मटेरियल कर देते हैं। तो देखिए गरम ऑयल रख दिया है मैंने, इसमें जीरा राई डाल दिए हैं, साथ साथ लहसुन है, आधे चम्मच लहसुन भी डाला है। और जो मसाले हैं देख सकते हैं आप, सबसे पहले जो अदरक का पेस्ट था वो डाल दिया है। जो आपको बताया था मैंने अदरक और लहसुन वाला पेस्ट था वो अलग बांटी थी। और फिर जो प्याज है फ्रेंड, ये देख सकते हैं प्याज है, इसे डाल दिया है। तो थोड़ी देर प्याज को जब सीख जाए इसके बाद मैं इसमें डालूँगी जो खड़े वाले मसाले पीसे थे ना, उसे डालूँगी मैं इसमें। तो फ्रेंड सारी प्रोसेस देखते रहिएगा आप अच्छे से कैसे कैसे मैं बना रही हूँ। और कोई भी डाउट हो आपको कुछ समझ में ना आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए इनबॉक्स में, मैं आपको सारा रिप्लाई करूँगी। तो देखिए मसाला भी भुन गया है, प्याज और लहसुन अदरक वगैरह। तो खड़ा गरम मसाला जो था फ्रेंड इसे भी देखो मैंने डाल दिया इसमें। अब इसे भी मीडियम टू लो फ्लेम में मैं अच्छे से भून लूँगी ताकि जो फ्लेवर है इनका बहुत अच्छे से आए पकने के बाद। तो मीडियम फ्लेम में करीब दस मिनट इसे अच्छे से मसालों को भी भून लिया है मैंने। और जैसे ही मसाले अच्छे से भून जाते हैं इसमें हम धनिया पाउडर दो चम्मच डाला है, पिसा हुआ धनिया का पाउडर एक चम्मच कश्मीरी मिर्च का पाउडर डाला है, साथ साथ एक चम्मच हल्दी का पाउडर डाला है। तो फिर धनिया पाउडर कम था, मैंने एक चम्मच और डाला, धनिया पाउडर इसमें तीन चम्मच डाला है। साथ साथ ये तेज़ वाली मिर्च एक चम्मच, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डाली है और एक चम्मच तेज़ वाली मिर्च डाली है। क्योंकि बाटियाँ बनती हैं स्पेशल, तो उसके साथ थोड़ी सी मसालेदार सब्जी ही अच्छी लगती है फ्रेंड। तो चलिए मसाला हो गया, इसमें डाल दिए हैं बैंगन। तो बैंगन और जो आलू इन्हें धो के पहले से काट के रख लिए थे मैंने, तो आलू बैंगन डाल दिए हैं धुले हुए इसमें। तो महाराष्ट्र की बहुत फेमस रेसिपी है फ्रेंड ये daal bati, बहुत ही पसंद है यहाँ के लोगों को, सभी को। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे सब्जियों को डालने के बाद सारे मसालों को, और इन्हें लगातार चलाते हुए दस दस मिनट के अंदर में चलाते जाएं और ढककर पकाते जाएं। सारी सब्जियां डाल दी हैं, अब इन्हें अच्छे से मिलाएंगे। तो देखिए फ्रेंड मिला लिए मैंने सारी सब्जियों को अच्छे बढ़िया से मिला लिया है।
ऐसे नमक फ्रेंड, नमक डाल दिया स्वाद के अनुसार मिलाने के बाद। तो आप क्वान्टिटी के अनुसार नमक डाल दीजिए, जितने जितनी आप सब्ज़ी बना रहे हैं उसके अनुसार स्वाद के अनुसार आप नमक और मिर्च का इस्तेमाल करें जितना आप खाते हो। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से बाटियाँ बनाई थी हमने आज। तो देखिए इस तरह कंडे के जो टुकड़े थे ना बड़े बड़े कंडे होते हैं गोबर वाले तो उसे तोड़ लिया था और इस तरीके से लगा दिया था उसको एक के ऊपर एक रख के। और थोड़े से देखिए ये पेपर वगैरह जो है आग लगा दी थी। तो इनसे ही बहुत ही अच्छे कंडे जो हैं इसकी राख बन गई थी बढ़िया बाटी सेकने के लिए। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से आज बनाई थी स्पेशल बाटियाँ कंडे वाली और टमाटर की चटनी, वो भी सिलबट्टे पर ही बटी है आज। तो उसके लिए भी हरी मिर्च है, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा लहसुन और टमाटर सारी चीज़ों को पीस लिया था। तो जब तक आग जो है कंडे सुलग रहे थे फ्रेंड, तब तक जो बाटी का है देखिए हमने इसे गोल गोल लोइयाँ भी तैयार कर ली हैं। जब तक हम लोइयाँ बना कर रखेंगे इसकी तो और सब्ज़ी भी पक जाएगी हमारी, तब तक जो है बाटी के जो कंडे वो भी मतलब सुलग कर तैयार हो जाएँगे। तो एक साथ देखिए मैंने दाल फ्राई भी चढ़ा दी, एक कढ़ाई में मैंने डाला है तेज पान और इसमें सूखी हुई लाल मिर्च डाली क्योंकि इससे ना बहुत ही अच्छी दिखती है। जब दाल के ऊपर लाल मिर्च दिखती है तैरती है तो बहुत ही अच्छा लुक आता है इससे। साथ ही साथ एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा डाला है, आधे चम्मच हींग डाल दी है। तो ये बना रही हूँ मैं दाल का मटेरियल जो है, दाल फ्राई करना है ना मुझे, उसके लिए मैंने चढ़ा दिया है ये। साथ ही साथ धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच डाल दिया और साथ ही साथ हल्दी पाउडर एक चम्मच डाला है और तेज़पान जो है खड़े वाले पत्ते वो डाल दिए। और पिसा हुआ देखिए जो टमाटर और लहसुन का पेस्ट मैंने पीस के रखा था ना दाल के लिए, वो डाल दिया है मैंने इसमें। और बस टमाटर को अच्छे से पकाना है लगातार चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम में कि अच्छे बढ़िया से टमाटर का कलर जो है जब तक चेंज ना हो जाए। और साथ हरा धनिया कटा हुआ वो भी डाल दिया है दाल में मैंने। और सब्ज़ी भी देखिए लगभग मतलब करीब फिर सिक्सटी परसेंट जो है पक गई थी। तो इसमें कटे हुए दो टमाटर डाल दिए मैंने और हरा वाला धनिया। तो इसे अच्छे से मिलाएंगे और ढककर पकाएंगे। और देखिए फिर आपको दिखा रही हूँ मैं, आइए देखिए ये जो कंडे देखिए इतने देर में सब्ज़ी बनाते तक हमारे कंडे भी हैं एकदम बिल्कुल तैयार हो गए, रेडी हो गए हैं ये बाटी बनाने के लिए।
बहुत अच्छे तरीके से इसका सारा जो धुआँ है ना, वो एकदम गायब हो गया है। अब धुआँ वगैरह कुछ भी नहीं है और सारे जो कंडे अच्छे सुलग गए हैं पूरे। तो कहना चाहिए बाटी बनाने के लिए हम रेडी हैं और दाल का मटेरियल देखिए, ये भी एकदम अच्छे से हो गया रेडी। तो इसमें मैंने पकी हुई दाल जो चढ़ाई थी ना कुकर में, मिक्स दाल, वही जो है इसमें डाल दी है दाल में, टमाटर के मटेरियल में। तो देखिए फिर इस तरह दाल भी बन के तैयार हो गई और दाल में मैंने मिर्च डाली नहीं थी क्योंकि बच्चे वगैरह भी खाने के लिए है ना तो मैंने सब्जी में मिर्च थी इसलिए दाल में डाली नहीं थी मिर्च। आप बिल्कुल ऐड कीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च आपको पसंद है तो। और सब्जी भी देखिए फ्रेंड पक के तैयार हो गई। तो मैंने इसमें जो है ना दो टम, दो तीन टमाटर रेड वाले तो वो मैंने पीस के डाले थे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो पहले मैंने खड़े वाले टमाटर डालता कि वो पक जाएँ, इसलिए खड़े डाले थे काट कर दो टमाटर और फिर तीन टमाटर अच्छे से पीस के मिक्सी में डाल दिए, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। देख सकते हैं आप कितना बढ़िया कलर दिख रहा है सब्जी का और दाल का भी कलर बहुत अच्छा दिख रहा है। इस तरह फ्रेंड मेरे घर में सभी को तो बहुत पसंद है ये, आप भी रेसिपी ज़रूर बनाएं। और थोड़ा सा इसमें करीब एक से डेढ़ गिलास पानी भी डाल दिया मैंने, थोड़ी सी रस वाली सब्ज़ी अच्छी लगती है। और देखिए दाल भी लगातार चलाते हुए इसे भी पका रही हूँ मैं। तो लगातार चलाते हुए ही पकाएं, सब्जी का भी ध्यान रखें आप ताकि चिके नहीं। और दाल भी चलाते जाइए। देखिए चटनी भी है टमाटर की, वो भी बन के रेडी हो गई। और बाटियाँ देखिए सिकना चालू हो गई हैं। कंडी पर इस तरह गोल गोल लोई इन्हें हल्का सा हाथ से दबा लिया था, चपटा लिया थोड़ा सा, फिर इन्हें अल्टा पलटा कर दोनों साइड अच्छे से सेका है। तो कंडे की राख में इस तरह सेकते हैं, जब पूरा जो धुआं है पूरा चला जाता है, कंडे एकदम अच्छे से लग जाते हैं। इस तरह इस कंडों में बाटियाँ सेकी जाती हैं फ्रेंड। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर कीजिए कमेंट कीजिएगा फ्रेंड। मैं इंतज़ार करूँगी आपके कमेंट का, आपके लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। आप लोग लाइक बिल्कुल नहीं करते हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड कि एक लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। Thank you so much friends. तो देखिए इस तरह सारी बाटियाँ जो सिकते जा रही थी उसे हम पलटा कर देख रहे थे और जो सिक रही थी उसे अच्छे से साफ़ करके कपड़े से पोंछ पोंछ कर अच्छे से फिर इसे घी में डुबा डुबा कर फिर इसे निकाल कर रखते हैं फ्रेंड। तो आप लोगों में से किसने किसने ये बाटियाँ खाई हैं इस तरह कंडे की और किसे पसंद है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड इस तरह बाटियाँ जो है घी में डुबा कर हमने निकालते भी गए थे एक डिब्बे में और बढ़िया से कपड़े से इन्हें क्लीन कर लिया था पहले, जो भी राख वगैरह थी सारा पोंछ लिया था अच्छे से क्लीन करके फिर घी में डुबाया था। ये देख सकते हैं गरम गरम घी में बाटियाँ डूब रही हैं।
तो सारी चीज़ें प्रिपरेशन सारी चीज़ें रेडी हो गई फ्रेंड, देख सकते हैं सब्ज़ी, दाल एंड चटनी और बाटी। तो आ जाइए फ्रेंड, आप सभी का welcome है। मेरे प्यारे यूट्यूब फ्रेंड, मेरे सारे सब्सक्राइबर, सारे फ्रेंड जो ये वीडियो देख रहे हैं, उन सभी का welcome है। और आप सभी को thank you so much मेरा वीडियो देखने के लिए, लाइक कमेंट एंड शेयर करने के लिए। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है प्लान कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो इस तरह फ्रेंड अच्छी अच्छी रेसिपीज़ में लेकर आती रहूँगी आपके लिए। देखिए इस तरह घी में डुबा देते हैं और सारी बाटियाँ ना इतनी बढ़िया से सिकती हैं ये कि ऑटोमेटिक ये फट जाती हैं, अंदर तक सिक के ना एकदम फूल जाती हैं। तो ऑटोमेटिक इन्हें थोड़ी देर घी जब डुबा कर रखते हैं ना हम घी में, तो घी ना इनके अंदर तक पूरा भर जाता है और खाने में बहुत ही मज़ेदार, बहुत मज़ेदार लगती है फ्रेंड। तो आप सभी को दिल से शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए। Thank you so much, take care friend, bye bye.